Hello readers, uh, welcome to my channel. Today I explain you chapter 3, A New Friendship of novel Little Women. And before starting it, I request you to please like, share and subscribe the channel. Okay, let's start it. All too soon the holidays were over and it was time for the March sisters to return to their work. जल्द ही मार्च सिस्टर्स की जो छुट्टियां होती हैं वो खत्म हो जाती हैं और अब उनको काम पर वापस जाना होता है। When their father had lost his property through trying to help an unfortunate friend, the two eldest girls had begged to be allowed to help support the family. और जब उनके फादर को अपने उनके फादर एक फ्रेंड की हेल्प करते करते उनकी प्रॉपर्टी सारी लॉस्ट हो जाती है तो दो बड़ी बहनें मैग और जो रिक्वेस्ट करती हैं कि वो फैमिली को सपोर्ट कर सकें। Then Meg earned a small salary as a nursery governess at the king family. तो मैग एक राजा की फैमिली में उसे बहुत कम सैलरी मिलती थी, वहां नैनी का काम करती थी वो। Every day was a day of merry making for the kings who spend their money on all sorts of enjoyment. और राजाओं के लिए हर दिन खुशी का दिन हुआ करता था और वो हर तरह के मनोरंजन के लिए अच्छे पैसे खर्च करते थे। Meg soon got used to hearing gossip about theatres, concerts and parties, and although she never complained, she always felt a sense of bitterness for all the things she lacked. और मैग को जो है थिएटर्स, कॉन्सर्ट, पार्टीज की बातें वो सुनती रहती थी, लेकिन हालांकि उसने कभी उस बारे में कंप्लेन नहीं करी। उसे दुख होता था कि जो चीजें उसके पास कमी है वो उन चीजों के बारे में देखती थी, सुनती थी। However, she tried not to be envious of the luxuries her rich employers enjoyed. लेकिन वो उन चीजों से जलती नहीं थी जो उसके मालिक के पास, जो किंग की फैमिली के पास लग्जरीज आइटम थी, वो उनसे जलती नहीं थी। Jo looked after Aunt March who was old and lived alone. और जो एक आंट मार्च थी उनको उनकी देखभाल करती थी जो वो बूढ़ी थी और अकेली रहती थी। Aunt March was grumpy old lady but to everyone surprise Jo get on well with her. और आंट मार्च जो है थोड़ी गुस्से वाली लेडी थी, लेकिन हर किसी को हैरानी होती थी कि जो उनके साथ अच्छे से रहती थी। They occasionally argued but they always forgave each other because in their hearts they were really quite fond of each other. वो कभी कभार बहस करती थी लेकिन एक दूसरे को जल्दी माफ भी कर देती थी क्योंकि एक, एक दूसरे के दिल में वो एक दूसरे को चाहती भी थी। What Jo was really fond of however was Aunt March library. और उनके यहाँ जो को जो सबसे ज्यादा पसंद था वो उनकी लाइब्रेरी थी आंट मार्च की। She spend many happy hours in that dim dusty room looking through the books while Aunt March was asleep. और जब आंट मार्च सो रही होती थी तो वो उस डिम मतलब कम रोशनी वाले कमरे में, धूल भरे कमरे में वो बुक्स को देखती रहती थी। Devouring every single line और verse. Jo's ambition was to achieve something important one day. और एक एक लाइन को वो बहुत ध्यान से पढ़ती थी और जो का मकसद था कि एक ना एक दिन वो कुछ इंपॉर्टेंट अचीव करके रहेगी। Beth was too shy to go to school. और बेथ को स्कूल जाने में बहुत शर्म आती थी। She had tried but she suffered so much that there There that her parents decided to keep her at home. और उसने बहुत कोशिश करी स्कूल जाने की, लेकिन उसे इतनी दिक्कत होती थी कि उसके पेरेंट्स ने डिसाइड करा कि वो घर पर ही रहेगी अब। Mister March had given Beth lessons until he went away to fight in the war. और जब तक मिस्टर मार्च वॉर में नहीं गए थे तो वो मार्च को पढ़ाते थे, उसको पाठ सिखाते थे। Beth studied on her own and she tried as hard as she could. लेकिन जब वो वॉर पर चले गए थे, वो नहीं थे, तो बेथ अपने आप को पढ़ती थी, अपने पढ़ने की कोशिश करती थी, जितनी मेहनत वो कर सकती थी वो करती थी। She enjoyed her long quiet days at home which were never dull or lonely. और वो लंबे लंबे शांत भरे दिन अकेले घर में बिताती थी जो कि बोरिंग नहीं थे। She took care of her dolls and also helped Hannah to keep the house neat, clean and comfortable. और वो अपने डॉल्स का डॉल्स की केयर करती थी और हाना जो उनकी मेड थी, सर्वेंट थी, उसको हेल्प करती थी घर को साफ सुथरा रखने में। बेथ लव्ड म्यूजिक और बेथ को म्यूजिक बहुत पसंद था। Of all musical instruments she preferred the piano and she practised on the family's old tuneless piano every day. और सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में उसे सबसे ज्यादा पियानो पसंद था और जो उनके पास एक बहुत पुराना फैमिली, मतलब बहुत बहुत पुराने टाइम से फैमिली का ओल्ड पियानो चलता आ रहा था, तो वो ट्यूनलेस हो गया था, मीन्स उसमें अच्छी ट्यून नहीं आती थी, तो वो उस पर प्रैक्टिस करती थी daily. She longed for a good one but there was no money for such luxuries in the March house. उसे एक अच्छा पियानो की इच्छा थी, वो चाहती थी कि उसके पास अच्छा पियानो हो, लेकिन मार्च हाउस में उन लोगों के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो इस तरह के आइटम्स खरीद सकें। एमी's टैलेंट वॉज ड्राइंग और एमी का जो शौक था वो ड्राइंग का था। She only felt happy when she could copy flowers or sketch fairies and she spent hours doing so. उसे खुशी मिलती थी जब वो फ्लावर्स कॉपी करती थी, फेरीज के स्केच बनाती थी, परियों के स्केच बनाती थी और उसमें वो घंटों घंटों आवर्स स्पेंड कर देती थी। In fact her teacher complained that instead of doing her sums she drew animals and her school books were full of pictures where there should have been words. और उसकी जो टीचर थी वो हमेशा कंप्लेन करती थी कि वो सम्स करने की बजाय एनिमल्स ड्रॉ करती रहती है और पूरी बुक में उसके जहां पर वर्ड्स होने चाहिए थे, कुछ ना कुछ लिखा होना चाहिए था, वहां पर पिक्चर्स बनी रहती थी। She was her schoolmates favourite though और admired for her grace and talent. लेकिन वो जो अपने स्कूल मेट्स थे, उसके साथी थे, उनकी फेवरेट थी क्योंकि वो उसकी उसकी खूबसूरती और उसके टैलेंट की वो तारीफ करते थे। Amy would have been very close to being spoiled if it hadn't been for two things. Her nose was rather flat and she never had new clothes as she had to wear her cousin's old ones. और एमी बेकार होने की पूरी कगार पे थी अगर उसके पास ये दो चीजें ना होती। एक तो उसकी नाक बड़ी फ्लैट थी और दूसरा उसके पास नए कपड़े नहीं थे, वो अपने कजन्स के पुराने कपड़े पहनती थी। Meg and Amy were very close. Amy told Meg all her problems and worries. Meg और एमी बहुत एक दूसरे से बहुत क्लोज थी, दोनों एक दूसरे के साथ अपनी सारी प्रॉब्लम शेयर शेयर करती थी। Amy told Meg all her problems and worries और एमी मैग को अपनी सारी प्रॉब्लम्स, अपनी सारी बातें बताती थी। Jo and Beth had a similar relationship. इसी तरह जो और बेथ का रिलेशनशिप था। Jo was only person who really knew Beth's thought और पूरे घर में जो ही ऐसी थी जिसे बेथ के ख्यालों के बारे में, बेथ की चाहतों के बारे में पता था कि वो क्या चाहती है। Jo felt lucky to have three sisters to talk to and she felt sorry for Laurie who had no brothers or sisters at all. और जो को और जो अपने आप को बड़ी खुशकिस्मत मानती थी कि उसके पास तीन बहनें हैं बात करने के लिए, लेकिन उसे लॉरी के लिए बड़ा बुरा लगता था क्योंकि उसका ना कोई भाई था ना कोई बहन थी। In the days after New Year Laurie had been ill with a bad cold, so one snowy afternoon Jo decided to visit him and read to him to cheer him up a little. और फिर न्यू ईयर के कुछ दिन बाद लॉरी को जो है बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम हो जाता है, तो एक बार दोपहर में जो डिसाइड करती है कि वो उसके पास जाएगी और उसे बुक्स वगैरह पढ़ के सुनाएगी जिससे कि वो खुश हो जाए। However they soon forget about books as Jo told Laurie stories of her sisters and adventures they had together. हालांकि जब वो उसे बुक के बुक्स रीड करने की बजाय वो उसे अपने बहनों की स्टोरी सुनाती है, अपने बहनों की एडवेंचर्स की स्टोरी सुनाती है लॉरी को। She even met the boy's grandfather who turned out to be very friendly and hospitable, inviting Jo over again. और वो साथ में लॉरी के ग्रैंडफादर से भी मिलती है, मिस्टर लॉरेंस से, जो कि उसके एक तरह से बहुत फ्रेंडली हो जाते हैं, मीन्स बहुत उनसे उसकी दोस्ती हो जाती है और वो उसे अच्छी मेहमान नवाजी करते हैं और जो को दोबारा बुलाते हैं। After hearing about Jo's adventure at the Lawrence house, the rest of the March family did not need to be persuaded to visit their neighbours. और जब जो के एडवेंचर के बारे में सुनती है कि उसने लॉरेंस हाउस में क्या क्या करा, तो पूरी मार्च फैमिली जो है वहां जाने लगती है। March Mrs March wanted to talk to old Mister Lawrence because he had known her father many years ago. Mrs March जो है मिस्टर लॉरेंस से बात करना चाहती थी क्योंकि वो उनके फादर को बहुत सालों से जानती थी। Meg wanted to walk in the conservatory और मैग उनके जो गार्डन था उसमें घूमना चाहती थी। Amy couldn't wait to see the fine pictures and statues which decorated the house and as for Beth she could not resist Mister Lawrence wonderful piano. और एमी वहां की जो इतनी सुंदर सुंदर पिक्चर स्टैचूज थे जिसमें वो उनका घर सजा पड़ा था जिन चीजों से, वो उन्हें देखना चाहती थी। और बेथ वो मिस्टर लॉरेंस का जो बहुत शानदार पियानो था वो यूज करना चाहती थी।
Soon the Marches were regular visitors to the Lawrence house और जल्द ही मार्च फैमिली जो है लॉरेंस हाउस के घर बार बार जाती थी। And the friendship between two families grew and grew और दोनों फैमिलीज के बीच जो दोस्ती थी वो और बढ़ती जा रही थी। Beth played Mister Lawrence piano for hours every day और बेथ हर रोज मिस्टर लॉरेंस का पियानो कई घंटों तक बजाती थी। She never realised that the old man opened his study door so that he could hear her music while he was working. और उसे ये एहसास भी नहीं था कि मिस्टर लॉरेंस अपने रूम का जो डोर था वो खुला रखते थे जिससे कि वो उसके म्यूजिक को सुन सकें जब वो अपना काम कर रहे थे। She never knew that the books of music which she found on the piano were gift gift for her. और उसे ये भी नहीं पता था कि जो पियानो के ऊपर बुक्स रखी थी म्यूजिक की वो उसके लिए गिफ्ट था मिस्टर लॉरेंस की तरफ से। All she thought about was how happy she was that her wish had come true and how much she wanted to thank Mister Lawrence for making it so. और बस वो सोचती रहती थी कि वो क्योंकि बहुत खुश थी वो, तो वो सोचती थी कि वो कैसे मिस्टर लॉरेंस को खुश कर सके, उन्हें thank you बोल सके, उनको ये उन, उसकी एक तरह से विश को पूरा करने के लिए। Beth decided to make Mister Lawrence a pair of slippers to thank him for his generosity. और बेथ ने डिसाइड करा कि वो मिस्टर लॉरेंस के लिए एक स्लीपर्स का पेयर बनाएगी, चप्पल का पेयर बनाएगी, जो जिससे वो उनकी उदारता के लिए thank you उन्हें बोल सके। She had been working on the slippers for several days and nights, and when they were ready, she placed them on Mister Lawrence desk with a short note. और वो कई दिन और रात तक उसे बनाने में लगी रहती थी स्लीपर्स को, और जब वो तैयार हो गए तो वो उसको मिस्टर लॉरेंस के डेस्क पर छोड़ आई और उसके साथ एक छोटा सा नोट भी छोड़कर आई थी। A day and a half passed with no word from Mr. Lawrence and Beth began to worry that she might have offended him. और एक पूरा दिन और फिर आधा दिन और बीत जाता है जिसमें मिस्टर लॉरेंस का कोई मैसेज नहीं आता, तो बेथ को चिंता होने लगती है कि कहीं उसने उनका अपमान तो नहीं कर दिया। Then on the afternoon of the second day, Beth returned home from a walk to find her sisters eagerly waiting for her. लेकिन अगली दोपहर को, सेकेंड डे की दोपहर को जब बेथ वापस आती है वॉकिंग से, तो वो देखती है कि उसकी सिस्टर्स बड़ी बेसब्री से उसका इंतजार कर रही होती हैं। Meg, Jo and Amy pulled Beth into the living room and pointed to a beautiful little piano. और मैग, जो, एमी उसे लिविंग रूम की तरफ ले जाती हैं और उसे एक बहुत सुंदर सा छोटा सा पियानो दिखाती हैं व्हाइट कलर का। There was a letter on the lid addressed to both Beth. और उस पर ऊपर एक लेटर था जिसमें वो बेथ के लिए था। Poor Beth was too embarrassed to receive such a wonderful gift and hid her face in Jo's skirt. और वो बेचारी बेथ को इतनी शर्म आती है कि वो इतना अच्छा गिफ्ट पाकर वो अपना चेहरा जो कि स्कर्ट में छुपा लेती है। You read it Jo, और उससे कहती है कि तुम पढ़ो। Jo laughed and open the letter it read, और जो हंसती है और वो लेटर खोलकर पढ़ती है। Dear Miss March, I have had many pairs of slippers in my life but I have never had any that suited me as well as yours. I have, oh, I hope you will allow me to send you something which once belonged to my granddaughter, whose eyes were so like yours and who I sadly lost. With all my thanks and best wishes, James Lawrence. तो उस लेटर में लिखा हुआ था कि डियर मिस मार्च, मेरे पास पूरी जिंदगी में बहुत सारी स्लीपर्स हुए हैं, लेकिन मुझे इतनी अच्छी, इतनी सूट करने वाली स्लीपर कोई और नहीं मिली जितनी आपकी थी। और मैं आशा करता हूँ कि आप मुझे एक छोटा सा गिफ्ट भेजने के लिए आज्ञा देंगे जो कि मेरी ग्रैंड डॉटर का था, जो आपकी आंखें बिल्कुल मेरी ग्रैंड डॉटर की तरह हैं, और लेकिन बड़ी दुख की बात है मैं उसे खो चुका हूँ। With all my thanks and best wishes, और मेरे पूरे धन्यवाद के साथ और शुभकामनाओं के साथ जेम्स लॉरेंस। आई होप आपको ये स्टोरी समझ में आ गई होगी। And soon back with next lesson. Okay, bye bye.